इतिहास में ऐसी कई रानियों और राजकुमारियों के बारे में पढ़ने को मिलता है जो अपने सौंदर्य के लिए दुनिया भर में मशहूर थी हाला कि ये अपने सुन्दर्ता को बरकरार रखने के लिए कई तरह के अजीबों गरीब काम भी किया करती थी आपने अक्सर लोगों को पानी से गाई या भ्हेंस के दूद से नहाते तो देखा और सुना होगा लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया में एक ऐसी भी रानी थी जो गधियों के दूद से नहाती थी इसके लिए वो हर रोज 700 गधियों का दूब मंगाया करती थी इस रानी को ना सिर्फ उनकी सुन्दर्ता के लिए जाना जाता है बल्कि उनका जीवन भी काफी रहस्में रहा था मिस्र की राजकुमारी क्लियोपेट्रा को सुन्दर्ता की देवी भी कहा जाता था क्लियोपेट्रा को ना सिर्फ उनकी सुन्दर्ता के लिए जाना जाता है बल्कि उनका जीवन भी काफी रहस्में रहा था जो आज भी खोज करताओं को उनकी तरफ आकरशित करता है क्लियोपेट्रा जितनी सुन्दर थी उससे कहीं ज्यादा चतुर और शड्यंत्रकारी भी थी पिता की मृत्यू के बाद मात्र 14 वर्ष की आयू में क्लियोपेट्रा और उसके भाई तोलेमी दियोनिसस को सैयुक्त रूप से राज़ प्राप्थ हुआ भाई को राज़ पर क्लियोपेट्रा की सत्ता सहन नहीं हुई और बगावत हो गई क्लियोपेट्रा को अपनी सत्ता से हाथ धुना पड़ा और सीरिया में शरन लेनी पड़ी मगर इस राजकुमारी ने साहस नहीं छोड़ा रोम के शासक जूलियस सीज़ को अपने मोह में फसा कर क्लियोपेट्रा ने मिस्र पर हमला करवाया सीज़ ने तोलेमी को मार कर क्लियोपेट्रा को मिस्र के राज सिंगासन पर बैठाया कहा जाता है कि क्लियो पेट्रा इतनी खूबसूरत थी कि वो राजाओं और सैन्य अधिकारियों को अपनी सुन्दर्टा के जाल में फसा कर उनसे अपने सारे काम निकलवा लेती थी इतना ही नहीं उसे दुनिया की बारह से ज्यादा भाशाओं का भी ग्यान था यही कारण था कि वो जल्दी ही किसी से भी जुड़ जाती थी और उसके सारे राज जान लेती थी क्लियो पेट्रा खूबसूरत दिखने के लिए हर रोज साथ सौ गधी का दूद मंगाती थी और उससे नहाती थी जिससे उसकी तवचा हमेशा खूबसुरत बनी रहती थी हाल ही में हुए एक शोध में भी यह बात साबित हुई है तुर्की में हुए एक अध्यन के अनुसार एक शोध के दौरान जब चुहूं को गाय और गधी का दूद पिलाया गया तो गाय का दूद पिने वाले चुहे ज़्यादा मोटे नजर आए इससे यह साबित होता है कि गधी के दूद में गाय के दूद की तुलना में कम वसा होता है जो हर लिहाज से बहतर होता है कहा जाता है कि क्लियोपेट्रा मिस्र पर शासन करने वाली अंतिम फराओ थी हाला कि वह अफ्रीकी, कौकेशिस या युनानी थी यह अभी तक रहस्य ही बना हुआ है इस पर आज तक शोध जारी है क्लियोपेट्रा की मौत महज 49 वर्ष की आयू में ही हो गई थी चहर के सेवन से हुई थी इसके अलावा कुछ लोगों का यह भी मानना है कि साप से कटवा कर उसकी हत्या कर दी गई थी